Hello friends, welcome to my YouTube channel exam Soch पर। फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं lucent किताब के history के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, इसलिए फ्रेंड्स आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है, किसे भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति माना जाता है? राजा राम मोहन राय को माना जाता है भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंध रहा है? बीबी गिरी का संबंध रहा है ट्रेड यूनियन आंदोलन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी कुशल संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन के दौरान दी गई थी? बारदोली सत्याग्रह आंदोलन के दौरान उन्हें सरदार, सरदार की उपाधि दी गई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बारदोली सत्याग्रह जो 1928 में हुआ था, इसका नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसका नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वायसराय के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित किया गया? लॉर्ड रिपन के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचलन रहा था? छोटा नागपुर में बिरसा मुंडा का संचलन रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायकोम सत्याग्रह जो 1924-25 में हुआ था, कहां पर चलाया गया था? केरल, केरला में चलाया गया था, केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार किस कारखाना अधिनियम में बच्चों की सुरक्षा के उपाय के प्रावधान किए गए? भारतीय कारखाना अधिनियम 1881 में पहली बार बच्चों की सुरक्षा के लिए उपाय किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार किस कारखाना अधिनियम के तहत महिला मजदूरों की सुरक्षा सुनिश्चित की गई? भारतीय कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे में महिलाओं की सुरक्षा के सुनिश्चित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? बी आर अंबेडकर को कहा जाता है आधुनिक युग का मनु। अगला क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने बड़ा सहयोग दिया था? बड़ौदा के महाराज ने सबसे बड़ा योगदान दिया था भीमराव अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? लाला लाजपत राय थे। अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1899 से 1900 की मुंडा क्रांति का नेता कौन था? बिरसा मुंडा थे। मुंडा क्रांति के नेता बिरसा मुंडा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? स्वामी सहजानंद ने की थी। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता स्वामी सहजानंद ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? मेजर बारो को हराया था, मेजर बरो को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंबई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1920 में हुई थी। AITUC की स्थापना 1920 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था। अठारह सौ पंचानबे में मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय क्या था? 1926 से उनतालीस था ट्रेड यूनियन आंदोलन का क्रांतिकारी चरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 1908 के छोटा नागपुर काश्त अधिनियम ने रोक लगाई थी, बेठ बेगारी पर रोक लगाई थी इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध करने वाली जनजाति का नाम बताएं। गोंड, खोंड जनजाति थी वो, खोंड जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? एम एन राव थे, जो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय थे। अगला क्वेश्चन है, एकत्र हुए भारतीयों के समूह के मुखिया को मुखिया थे कौन थे? एम एन राव थे, एम एन राव मुखिया थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन फरवरी 1918 में स्थापित यूपी किसान सभा की स्थापना से संबंध नहीं था? जवाहरलाल नेहरू इसमें नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1765 में दीवानी प्रदान किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए थे? खासी जनजाति के संपर्क में आए थे और ये मेघालय की जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सितंबर 1932 में पूना समझौता महात्मा गांधी व किनके बीच हुआ था? महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच हुआ था पूना समझौता। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशुद्ध गांधीवादी तरीके से लड़ा गया पहला आदिवासी अहिंसक विद्रोह था टाना भगत भगत आंदोलन था, टाना भगत आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलाया गया चंपारण का नील सत्याग्रह जो 1917 में था, नील उत्पादक कृषकों द्वारा तिनकठिया प्रथा के विरुद्ध चलाया गया था नील विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? रांची था बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय किसान सभा सर्वप्रथम कहाँ पर आयोजित की गई थी? लखनऊ में सर्वप्रथम आयोजित की गई थी अखिल भारतीय किसान सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे? नडार की मांग पर, नडार के अधिकार की मांग पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया था? वासुदेव बलवंत फड़के ने स्थापित किया था। रामोसी कृषक जत्था वासुदेव बलवंत फड़के ने स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन, अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? सरकार को लगान देना बंद करना अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार का एक रूप था जो 1919 में किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। नई धोबी बंद किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? 1820 में हुआ था छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तिनकठिया से जुड़ा था गांधी का चंपारण सत्याग्रह तिनखटिया तिनकठिया से जुड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उलगुलान जो महाविद्रोह था किससे जुड़ा था? बिरसा मुंडा से जुड़ा था उलगुलान।
नेक्स्ट क्वेश्चन, खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? 1874 में हुआ था खैरवार आदिवासी आंदोलन, 1874 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, मोपला आंदोलन जो 1921 में हुआ था कहाँ पर हुआ था? मालाबार में हुआ था मोपला आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलामगिरी का लेखक कौन था? ज्योतिबा फूले थे गुलामगिरी के लेखक। नेक्स्ट क्वेश्चन, पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था, गारो जनजाति द्वारा शुरू किया गया विद्रोह था पागलपंथी विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई थी? भील विद्रोह घटना थी जो महाराष्ट्र में घटित घटित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियाट के संपादक कौन थे? हरिश्चंद्र मुखर्जी थे हिंदू पैट्रियाट के संपादक हरिश्चंद्र मुखर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, कानपुर से प्रकाशित किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिचौलिया आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया था? प्रताप समाचार के माध्यम से इन्होंने बिचौलिया आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जस्टिस पार्टी आंदोलन मद्रास से कौन संबंधित नहीं है? सी एन मुदालियार हैं जो नहीं संबंधित हैं इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रविड़ कड़गम या द्रविड़ मुनेत्र कड़गम के संस्थापक कौन थे? अन्ना दुरई थे द्रविड़ कड़गम के संस्थापक। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी था गवर्नर जनरल अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था? मंगल पांडे ने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? तात्या टोपे ने कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? हिंदू मुस्लिम एकता थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की सबसे महत्वपूर्ण तत्व हिंदू मुस्लिम एकता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? मणिकर्णिका था रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया था? नामधारी सिखों ने सशस्त्र विद्रोह किया था पंजाब में। अगला क्वेश्चन, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? 9 मई अठारह सौ अट्ठावन में हुआ था कुंवर सिंह का देहांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल्स कब शामिल की गई? जनवरी अठारह सौ सत्तावन में शामिल की गई थी एनफील्ड राइफल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज ने नौ संगठन से संबंधित है? पील आयोग है जो भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? मिर्जा गालिब ने देखा था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को।
अगला क्वेश्चन, कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेज अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? मौलवी अहमदुल्ला शाह थे अंग्रेजों के सबसे कट्टर दुश्मन, मौलवी अहमदुल्ला शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, जगदीशपुर के राजा कौन थे? कुंवर सिंह थे जगदीशपुर के राजा, कुंवर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? कुंवर सिंह ने किया था बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? लॉर्ड पामरस्टन था ब्रिटेन का प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में किसे उसके मित्र ने धोखा दिया था तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया था? तात्या टोपे को मार दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा बंदी बनाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? चित्तौड़ क्षेत्र था जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दिल्ली में विद्रोह का सैन्य नेतृत्व किसने किया था? बख्त खां ने किया था। दिल्ली में सैन्य नेतृत्व किया था बख्त खां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तुरंत बाद इसे एक राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? बेंजामिन डिजराइली ने इसे राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी, बेंजामिन डिजराइली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में किसने कहा यह विद्रोह भारत की स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध था? बी डी सावरकर ने कहा था यह कथन, बी डी सावरकर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, जातीय आधार पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयोग करने वाले थे सिख, गोरखा और पठान थे जो अंग्रेजों का सहयोग करने वाले थे, सिख, गोरखा और पठान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की सबसे कमजोर कड़ी के रूप में देखा जाता है? बहादुर शाह द्वितीय को सबसे कमजोर कड़ी के रूप में देखा जाता है, बहादुर शाह द्वितीय को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ निर्वासित कर दिया गया था? रंगून भेज दिया गया था बहादुर शाह द्वितीय को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो कौन सा ब्रिटिश सेनापति था जिसकी अठारह सौ सत्तावन विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका रही थी? कैंपबेल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का चिन्ह क्या निश्चित किया गया था? कमल एवं चापाती था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का चिन्ह, कमल और चापाती। नेक्स्ट क्वेश्चन, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में घोषणा की थी। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया था। गोरखा, सिख और पंजाबी उत्तर प्रांत से चयन किया था, सिख, पंजाबी उत्तर प्रांत से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था? एस एन सेन था। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार एस एन सेन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हैं? बैरकपुर से जुड़े हैं मंगल पांडे, बैरकपुर से इनका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, किसने कहा था? बी डी सावरकर ने कहा था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था बी डी सावरकर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरठ में विद्रोह आरंभ हुआ था। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को आरंभ हुआ था मेरठ में विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? मेरठ से प्रारंभ हुआ था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना, ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था? मंगल पांडे थे जिन्होंने चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था और तभी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है मंगल पांडे जिसने अकेले अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया था, संबंधित था, कहाँ से संबंधित थे ये? चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से संबंधित थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह विद्रोह का नेतृत्व किस शहर से किया था? लखनऊ से किया था बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी? जेम्स आउटरम और डब्ल्यू टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को षड्यंत्र की संज्ञा दी थी। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ग ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? साहूकार और जमींदार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? लॉर्ड कैनिंग ने बनाया था इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुडकरी विद्रोह जो 1844 में हुआ था, इसका केंद्र क्या था? कोल्हापुर था। गुडकरी विद्रोह का केंद्र कोल्हापुर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? खान बहादुर था बरेली विद्रोह का नेता, खान बहादुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन में किसने भाग नहीं लिया था? भगत सिंह ने इसमें भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किया था? शहादत खान ने अंग्रेजों से संघर्ष किया था अठारह सौ सत्तावन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण क्या था? अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह ये प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन में भारत में हुए विद्रोह के एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग था मूल नाम इनका, रामचंद्र पांडुरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के 1885-1905 की अवधि को कहा जाता है उदारवादी चरण कहा जाता है। 1885 और 1905 की अवधि को उदारवादी चरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक किस शहर में हुई थी? बंबई में हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक बंबई में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेसी नेताओं में से किसको भारत का महान वृद्ध व्यक्ति कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है भारत का महान वृद्ध व्यक्ति दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी थी? लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी थी, लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 किस वायसराय के काल में पारित किया गया था? लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में पारित किया गया था। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में 1904 में पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय सिविल सेवा आईसीएस में चुने गए पहले भारतीय का नाम क्या था? सत्येंद्र नाथ टैगोर थे जो पहली बार भारतीय सिविल सेवा में चुने गए थे। Next question, Indian National Congress के संस्थापक कौन थे? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के स्थापक, जिन्हें आप ए ओ ह्यूम के नाम से भी जानते हैं। ये थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक। Next question, hermit of Shimla किसे कहा जाता है? ए ओ ह्यूम को ही कहा जाता है hermit of Shimla. Next question, अगला क्वेश्चन है, वो कौन सा प्रथम भारतीय था जो ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुआ था? दादा भाई नौरोजी थे जो ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन लगभग आखिरी समय पर पूना से बंबई स्थानांतरित किया गया था। क्यों स्थानांतरित किया गया था? क्योंकि पूना में हैजा फैलने के कारण संयोजक कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन का स्थान पूना से बंबई बदलने पर विवश होना पड़ा था। Next question, a nation in the making नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? सुरेंद्र नाथ बनर्जी हैं। A nation in the making पुस्तक के लेखक सुरेंद्र नाथ बनर्जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक सुरेंद्र नाथ बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव जिस पर प्रथम भारतीय ने लड़ा था वो कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे, जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव पहली बार लड़े थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है, मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। लॉर्ड कर्जन ने यह कथन कहा था, लॉर्ड कर्जन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकतर नरमपंथी नेता थे, शहरी क्षेत्रों से थे, अधिकतर नरमपंथी नेता शहरी क्षेत्रों से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? लॉर्ड कर्जन ने ही किया था बंगाल विभाजन 1905 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ पचासी में की गई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने इंडियन नेशनल कांग्रेस की नरम दलीय राजनीति की व्यवस्थित आलोचना न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड शीर्षक लेखों की श्रृंखला में की है? अरविंद घोष ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मद्रास महाजन सभा की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? अठारह सौ चौरासी में की गई थी मद्रास महाजन सभा की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादा भाई नौरोजी ने अठारह ईस्वी में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कहाँ पर की थी? लंदन में की थी इन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना, और कब की थी? अठारह में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नेताओं में से किसे ब्रिटिश द्वारा इंडियन सिविल सर्विस से बर्खास्त किया गया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी को इंडियन सिविल सर्विस से बर्खास्त किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सत्र की बैठक में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम सत्र की बैठक में बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। अगला क्वेश्चन, ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत स्वशासन की मांग सबसे पहले किसने और कब की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी और कब की थी? 1904 में की थी। अगला क्वेश्चन, उदारवादियों का सबसे प्रमुख योगदान था ब्रिटिश शोषण नीति की ओर जनता का ध्यान खींचना उदारवादियों का सबसे प्रमुख योगदान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था भारतवर्ष तलवार के बल पर जीता गया था और तलवार के बल पर उसे ब्रितानी कब्जे में रखा जाएगा? एल्गिन ने एक कथन कहा था, एल्गिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के 1905 से 1917 की अवधि को क्या कहा जाता है? उग्रवादी चरण कहा जाता है। 1905 से 1917 की अवधि को उग्रवादी चरण कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत में उग्र राष्ट्रीयता की जन्मदाता तथा निर्भयता से राष्ट्र की वेदना को प्रकट करने वाले प्रथम भारतीय थे। बाल गंगाधर तिलक थे प्रथम व्यक्ति। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। अगला क्वेश्चन, वर्ष 1905 के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन था। 1905 के बंगाल विभाजन के समय वायसराय लॉर्ड कर्जन था। अगला क्वेश्चन, गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन थे? हरदयाल थे गदर पार्टी के प्रमुख नेता हरदयाल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सारी के सारी पीडीएफ और वीडियो के नोटिफिकेशन टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर दी जाती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।